नमस्कार, quick Gyan चैनल में आपका स्वागत है। क्या आप भी अपने Facebook से मोबाइल नंबर को हटाना या डिलीट करना चाहते हैं, लेकिन आपके फेसबुक से आपका मोबाइल नंबर डिलीट नहीं हो रहा है और उस प्रॉब्लम को आप ठीक करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए सीखने के लिए चलते हैं अपने मोबाइल पे। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि हम अपने मोबाइल पर है। मोबाइल पे आने के बाद अगर आप Facebook से नंबर को डिलीट करते हैं और यहाँ पर आप डिलीट नंबर पे क्लिक करते हैं और यहाँ से आप डिलीट पे भी क्लिक करते हैं तो आपका जो Facebook से नंबर है वह डिलीट नहीं हो पाता है और आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। आप अपने Facebook से नंबर को हटाना चाहते हैं, डिलीट करना चाहते हैं, तो आपको क्या करना है कि सिंपल आपको फेसबुक को यहाँ से रिसेंट से हटा देना है। उसके बाद आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको सर्च बॉक्स पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको फेसबुक को सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद यहाँ से आपको यह चेक कर लेना है कि आपके फ़ोन में फेसबुक का अपडेट आया हुआ है कि नहीं। अगर आपके फ़ोन में फेसबुक का अपडेट आया हुआ है तो यहाँ से आपको अपडेट कर लेना है, क्योंकि कभी-कभी होता क्या है कि आपका जो फेसबुक है वो ओल्ड वर्जन हो जाता है और वहाँ पर आप Facebook से नंबर को डिलीट करते हैं तो वहाँ पर नंबर डिलीट नहीं हो पाता है। यह प्रॉब्लम तरह तरह का भी हो सकता है। तो यहाँ से आपको हमेशा फेसबुक को अपडेटेड रखना है। उसके बाद आपको कट करना है। अगर आपके फ़ोन में आपका फेसबुक अपडेट भी है उसके बावजूद भी नंबर डिलीट नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है कि फेसबुक पे थोड़ा देर उंगली दबा कर रखना है, लॉन्ग प्रेस करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऐप इन्फो का ऑप्शन मिलेगा तो आपको यहाँ पे जाना है। जाने के बाद आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको नीचे में एक स्टोरेज यूजेज का ऑप्शन मिलेगा तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको क्लियर कैश पे क्लिक कर देना है और यहाँ से बैक करना है। इतना करने के बाद आपको ऊपर में एक फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से फोर्स स्टॉप कर देना है। उसके बाद यहाँ से आपको रिसेंट से इसको हटा देना है। हटाने के बाद अब आपको अपने फ़ोन में फेसबुक को ओपन करना है। ओपन करने के बाद ऊपर में आपको एक थ्री लाइन का ऑप्शन मिलेगा, अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, अब आपको यहाँ पे जाना है। जाने के बाद यहाँ पर आपको एक अकाउंट सेंटर का ऑप्शन मिलेगा, अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे में एक पर्सनल डिटेल्स का ऑप्शन दिखेगा, अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक कंटैक्ट इन्फो का ऑप्शन मिलेगा, अब आपको यहाँ पे जाना है। अब यहाँ पर अपने फेसबुक पर जो भी आप मोबाइल नंबर को ऐड किए होंगे, ईमेल आईडी को ऐड किए होंगे, यहाँ पे दिख जाएगा।
अगर आपके फेसबुक पर ईमेल आईडी ऐड है और mobile नंबर भी ऐड है तो यहाँ से आप mobile नंबर को डिलीट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके फ़ोन में एक ही mobile नंबर आपके फेसबुक पे ऐड है, अगर आप उस नंबर को डिलीट करना चाहते हैं तो वह डिलीट भी नहीं होगा। लेकिन अगर डिलीट भी हो जाता है तो अगर आप अपने फेसबुक का कभी पासवर्ड चेंज करने जाते हैं तो वहाँ पर आपका पासवर्ड चेंज नहीं हो पाएगा, क्योंकि आपका जो भी वेरिफिकेशन कोड है वह किस तरह से आप मंगवाएंगे वहाँ पर कोई ऑप्शन ही नहीं होगा, तो आप चेंज नहीं कर पाएंगे। तो आपके फेसबुक पर केवल एक ही mobile नंबर है तो उसको आपको डिलीट नहीं करना है। अगर आप ईमेल आईडी ऐड किए हुए हैं तो यहाँ से आप mobile नंबर को डिलीट भी कर देते हैं तो आप अपने ईमेल आईडी से वेरिफिकेशन कोड मंगवा सकते हैं, फेसबुक का पासवर्ड चेंज कर सकते हैं या किसी भी चीज़ को अपडेट कर सकते हैं। अगर आपके फेसबुक पर दो mobile नंबर ऐड है और उसको डिलीट करना चाहते हैं या ईमेल आईडी भी ऐड है और mobile नंबर भी ऐड है तो एक mobile नंबर को हटाना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो उसके लिए आप जो mobile नंबर को डिलीट करना चाहते हैं आपको क्या करना है कि उस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको डिलीट नंबर पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको डिलीट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो भी आपका फेसबुक का पासवर्ड है वह डाल लेना है। डालने के बाद अब आपको क्या करना है कि कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके व्हाट्सएप पे एक वेरिफिकेशन कोड जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा जो व्हाट्सएप पे कोड है यहाँ पर आ गया है। तो चलिए यहाँ से इसको हम कट करते हैं और हम अपने फ़ोन में व्हाट्सएप को ओपन करते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम अपने फ़ोन में व्हाट्सएप को यहाँ पर हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा जो कोड है वो आ गया है। तो इस कोड को आपको कॉपी कर लेना है। उसके बाद आपको कट करना है और अपने फ़ोन में फेसबुक को ओपन कर लेना है। और जो भी कोड आया है आपको क्या करना है कि उस कोड को यहाँ पर आपको डाल देना है। डालने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा जो फेसबुक का नंबर है वह डिलीटेड हो गया है। तो इस तरह से आप फेसबुक से अपना नंबर डिलीट कर सकते हैं, हटा सकते हैं अगर वह डिलीट नहीं हो रहा था तो। धन्यवाद।